थाना च्छाता कोतवाली अंतरगत अहूरी गाउं के रहने वाले नीरज पुत्र जगदीज और सुनील पुत्र ओम प्रकास पर नामजद व्यक्तियों ने जानलेवा हमला बोल दिया और उन्हें गोली मार दी दरसल नीरज और उसके चाचा का लड़का सुनील गैहू बेचने के लिए मत्रा गए हुए थे जैसे ही वे लोट कर आ रहे थे तो रास्ते में कुछ नामजद व्यक्तियों ने उन्हें घेर लिया और उनके उपल लाठी दंडों से वार कर दिया वहीं हमलावरों में से एक व्यक्ति ने फाइरिंग कर दी वो गोली सुनील के हाथ में जा लगी जिससे वो गंभीर रूप से घैल होकर जमीन पर गिर गया फाइरिंग की आवाज सुनकर मौके पर लोगों की भीड इखटा हो गई लेकिन हमलावर तब तक वहाँ से भाग निकले सुचना मिलने पर पियार वी अठारे सतानवे भी मौके पर पहुंची जहां मौके पर पहुंचे पियार वी पुलिस कर्मियों ने खैलों को चाता के सामुदा एक स्वासकेंद्र पर भरती कराया लेकिन सुनील की हालत गंभीर होने पर डॉक्टर के द्वारा उसे मत्वरा जिला चिकिस साले में रेफर कर दिया गया डॉक्टर ललित समी ने कहा कि लगवग 11 वजे उनके पास दो मरीजों को लाया गया था जिन में से एक का नाम नीरज और दूसरे का नाम सुनील था वहां से सर्जन की उपीनियन आने के बाद ही पता चल सकेगा कि आखिर हाथ में गोली लगी है या कुछ और है दूसरे व्यक्ति के सिर में जोट है फिलहाल वो खत्रे से बाहर है और डंडा मानने लगी हैं But I amnetsu showsera back around तो गाउं कासमें जुताई होरी थी शर्तों के लिए लोगं भागा हुए और और उन्होंने एतने दरग्सिंगंने कि आखा वोलोक के आप। कोम पोलोक ते आप। द्रहम सिंग था, द्रहम सिंग ने कहता गोलीवाऊण और विरुटि प्रकानफे तमचनकार के चलाया था। और उसका भाला था मौनू सनौप किसंग सिंग, मानिक चन सनौप बागवान सिंग और कालू सनौप दर्म सिंग कुल कितने लोग थे हों सब जिसने गोली चलाई थे एक था एक ने चलाया और कुछ ने लोट की 87 अजारों परी थे गयों बेच किया आए यह जो दूसरे गायल है इन क्या नाम है सनौप प्रकास अबरी के रहने वाले हैं सब गड़ना जो कर जिसने गड़ना की थी वो कौन थे कहां के रहने वाले हो वह भी अबरी के